कहते हैं एक आर्टिस्ट अपने पेन को आर्ट में कन्वर्ट कर देता है। ऐसी ही एक आर्टिस्ट थी Frida Kahlo. चलिए जानते हैं उनके बारे में। Frida Kahlo को बचपन से ही पोलियो की बीमारी थी, जिसकी वजह से उनका स्कूल में कोई फ्रेंड नहीं था। और ये तो बस शुरुआत थी। जब वो 18 साल की हुई तो उनका एक एक्सीडेंट हुआ, जिसमें उनका हिप्स, यूट्रस, लेग, बैक सब कुछ बुरी तरीके से इफेक्ट हुआ, जिसकी वजह से उनके 35 ऑपरेशन हुए। और जब फ्रीडा बेड रेस्ट पे थी तो उन्होंने अपना पेन से एस्केप ढूंढा पेंटिंग में। उन्होंने पेंटिंग शुरू कर दी। अपने बेड के ऊपर उन्होंने कैनवस लगवाया और एक मिरर लगवाया, जिसमें वो अपने सेल्फ पोर्ट्रेट बनाया करती थी। कुछ टाइम के बाद जब फ्रीडा ठीक हो गई तो उन्होंने फेमस पेंटर डिएगो रिवेरा के साथ शादी भी करी। लेकिन रिलेशनशिप में भी फ्रीडा का लक अच्छा नहीं था। उनके हस्बैंड ने उनके ऊपर बहुत बार चीट किया। इस चीज से फ्रस्ट्रेट होकर फ्रीडा ने अपने हस्बैंड को डिवोर्स दे दिया। फ्रीडा एक माँ भी बनना चाहती थी, लेकिन वो कभी बन नहीं पाई और इस पेन को उन्होंने अपनी पेंटिंग में भी दिखाया। फिजिकल और मेंटल पेन फ्रीडा के लिए अब अनबेरेबल हो गया था। उन्होंने खाना पीना भी छोड़ दिया था और इस सिचुएशन को भी उन्होंने पेंटिंग में कन्वर्ट कर दिया, जिस।